प्यारे बच्चों, आप सभी का इस ई क्लास में हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। मैं सभी विद्यार्थियों से कहना चाहूँगा कि अपना जो चैनल है उसको आप सब्सक्राइब करें और जो भी वीडियो मेरे द्वारा भेजे जा रही हैं उनको आप अवश्य सुनें। क्योंकि ये जो वीडियो है आपको हो सकता है कि थोड़े आपको यदि आप सही समय पर यदि नहीं सुनते हैं तो आपको हो सकता है कि प्रसंग टूट जाता है तो थोड़ा आपको कठिन भी लगेंगे, लेकिन नियमित रूप से यदि आप इनका अध्ययन करते रहेंगे, सुनेंगे तो आपके लिए सरल हो जाएंगे। तो इसी प्रसंग के अंदर जो है नीतिशतकम् के अंदर परोपकार पद्धति जो है उसका अध्ययन करने के पश्चात अब हम धैर्य प्रशंसा है उसका अध्ययन कर रहे हैं। तो आइए हम उसका सभी मिलकर के अध्ययन करते हैं। और यहाँ पे कहा, रत्नैर् महाब्दै है, रत्नैर् महाब्दैर् से तुतुसुर न देवाः न भेजिरे भीम विषेण भीतिं क्षुधां विना न प्रययुर्विरामं न निश्चितार्थ विरमन्ति धीराः। देवाः महाब्दैः रत्नैः न तुतुषुः भीम विषेण भीतं न भेजिरे क्षुधां विना विरामं न प्रययुः धीराः निश्चिता निश्चितार्थात् न विरमन्ति। प्यारे बच्चों, यहाँ जो अमृत मंथन है, देवताओं के द्वारा जो अमृत मंथन किया गया था उसका यहाँ उदाहरण देते हुए कवि ने दृढ़ निश्चयी धीर पुरुष जो होते हैं उनका वर्णन किया गया है और कहा, देवाः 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 महाब्दय रत्नैर्न तुतुषुः। देवता समुद्र के रत्न जो हो हैं उनको पाकर ही संतुष्ट नहीं हो गए थे। भीम विषेण भीतम न भेजिरे, और न ही भयंकर जो भयग्रस्त जो न भयंकर विष जो था उससे भयभीत हो गए थे। सुधाम विना विरामम न प्रयुः, अमृत को प्राप्त किए बिना वे समुद्र मंथन जो है उसे वो रुके नहीं। धीराह निश्चितार्थम न विरमंती ही। प्यारे बच्चों, इस प्रकार से धैर्यशाली जो पुरुष होते हैं, धीर पुरुष जो होते हैं, कभी भी अपने निश्चित लक्ष्य को बिना प्राप्त किए हुए बीच के अंदर वो नहीं रुकते हैं। यही बात जो है इस पद्य के अंदर कही गई है। यहाँ अब ये जो पद्य आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, यहाँ दृढ़ निश्चय जो व्यक्ति होते हैं, धीर पुरुष जो होते हैं, उनका वर्णन करते हुए कवि कह रहे हैं, प्रारभ्यते न खलु विघ्न बहन नीचै है, प्रारंभ प्रारंभे विघ्न विहिताः विरमन्ति मद्याः विघ्नैः पुनः पुनरपि प्रतिहन्यमानाः प्रारब्धम उत्तम जनाः न परित्यजन्ति। नीचैः विघ्न भयेन, नीचैः विघ्न भयेन न प्रारभ्यते खलु मद्यः प्रारब्ध विघ्न विहिता विरमन्ति उत्तम जनाः विघ्नैः पुनः पुनः अपि प्रतिहन्यमानाः प्रारब्धम न परित्यजन्ति। प्यारे बच्चों, यहाँ पे कहा है नीचैः विघ्न भयेन न प्रारभ्यते खलु, जो नीच व्यक्ति होते हैं, जो तुच्छ व्यक्ति होते हैं, वो विघ्नों के भय के कारण से कार्य जो होता है उसका वो प्रारंभ ही नहीं करते हैं। और मध्यम जो व्यक्ति होते हैं उनके लिए कहा मध्याः प्रारभ प्रारभ्य विघ्न विहिता विरमंती ही, यानी मध्यम श्रेणी के जो लोग होते हैं काम को प्रारंभ तो कर देंगे लेकिन विघ्नों से प्रताड़ित होकर के उस कार्य को बीच में ही जो वो रोक देते हैं या वो रुक जाते हैं। किंतु परंतु उत्तम जनाः विघ्नैः पुनः पुनः अपि प्रतिहन्यमानाः प्रारब्ध न परित्यजन्ति। उत्तम कोटि के जो लोग होते हैं विघ्नों से बार बार चोट खाते हुए भी आरंभ किया हुआ जो कार्य होता है उसको वो बीच में नहीं छोड़ते हैं। तो ये वसंत तिल का जो छंद है उसका ये उदाहरण है। और अब जो है हम अगला पद्य है उसकी ओर हम बढ़ रहे हैं। और यहाँ पे कहा कांता कटाक्ष विहिताः न लुनन्ति यस्य चितं न निर्दहति कोप कृशानु आतपः कर्षन्ति भूरि विषयाच न लोभ पाशाः लोकत्रयं जयति कृतसनम इदं स धीरः। प्यारे बच्चों, यहाँ धीर पुरुष जो होता है उसके विषय में कहा कि उसको काम, क्रोध, मद, लोभ, मोह इत्यादि मनोविकार जो होते हैं उनको वो कभी भी प्रभावित नहीं कर सकते। और इसी बात को स्पष्ट करते हुए यहाँ पे कवि ने कहा है और कहा यस्य चितम कांता कटाक्ष विशिखा विशिखा न लुनंती, जिस धैर्यशाली पुरुष के हृदय को स्त्री के कटाक्ष रूपी जो बाण होते हैं वो आहत नहीं कर पाते हैं। कोपा कोप कृशानुताप न न, न निर्दहति, क्रोध रूपी अग्नि जो है उसका ताप जो होता है वह भी उसको न निर्दहति, नहीं जलाता है। भूरी विषया लोभ है पासास न कर्षन्ति, अनेक विषय तथा लोभ रूपी जो पास हैं वो भी उसको जो है कर्षन्ति यानी न खींच नहीं खींचते हैं। स धीरः इदम कृतसनम लोकत्रयम जयंती, इस प्रकार से वह जो धैर्यशाली पुरुष होता है इस संपूर्ण त्रिभुवन को अर्थात ये जो लोक होता है इस लोक को वह जीत लेता है या यहाँ पर जो है वह विजेता बन जाता है। और यहाँ बसंत तिल का छंद का ये उदाहरण था। और आगे इस पद्य के अंदर कहा क्वचित पृथ्वी शय्य है, क्वचित पृथ्वी शय्य है, क्वचित अपि च पर्यंकम शयन है, क्वचित शाकाहारी क्वचित अपि च शाल्योदनम रुचि, क्वचित कंथाधारी क्वचित अपि च दिव्यंबरधरो मनस्वी कार्यार्थी न गणयति दुखम न च सुखम। यहाँ पर भी जो मनस्वी व्यक्ति होते हैं वो न तो सुख की परवाह करते हैं न दुख की परवाह करते हैं। इसी बात को स्पष्ट करते हुए कवि ने कहा, क्वचित पृथ्वी शय्य है, यानी कहीं कहीं स्वाभिमानी व्यक्ति होते हैं, मनस्वी व्यक्ति होते हैं, वो पृथ्वी पर ही शयन कर लेते हैं। क्वचित शाकाहारी और कहीं कहीं क्वचित पृथ्वी सही है, क्वचित अपि पर्यंकम शयन है, और कहीं कहीं यदि सोने के लिए पलंग मिल जाता है उस पर भी सो जाते शयन है। क्वचित शाकाहारी क्वचित अपि शाल्योदनम रुचि क्वचित, यानी कहीं कहीं जो शाक सब्जी जो होती है, साधारण जो भोजन होता है उसको खा कर के भी जो है उसका वो अपना गुजारा कर लेते हैं। तो कहीं कहीं बढ़िया यदि उनको अच्छा यदि उनको चावल भात इत्यादि मिल जाता है उसमें भी जो है वो रुचि रखते हैं। क्वचित कंथाधारी क्वचित अपि दिव्यंबरधर है, कहीं कहीं कंथाधारी बन जाते हैं और कहीं कहीं सुंदर वस्त्र जो होते हैं उनको भी वो धारण कर लेते हैं। मनस्वी न दुखम गणयति न च सुखम, ये इस प्रकार से अपना जो कार्य होता है उसको सिद्ध करने के अंदर वो तत्पर रहते हैं। परंतु स्वाभिमानी जो व्यक्ति होते हैं वो कभी भी न तो दुख की परवाह करते हैं न कभी भी जो है वो सुख की परवाह है करते हैं। आगे आया, निंदन्तु नीति निपुणाः यदि वा स्तुवन्तु लक्ष्मी ही समास समाविशतु गच्छतु वा यथेष्टम अद्यैव वा मरणम अस्तु युग्यांतरे वा न्यायात पथः प्रविचलन्ति पदम न धीरा। यहाँ पर भी धीर पुरुष जो होते हैं उनका एक निश्चित सिद्धांत होता है, उस सिद्धांत के विषय में कहा कि वो दृढ़ व्यक्ति होते हैं और उनका वो पालन करते हैं, यही बात यहाँ पे कही। नीति निपुणः निंदन्तु यदि वा स्तुवन्तु, यानी वो कह रहे हैं नीति निपुणः निदन्तु यदि वा स्तुवन्तु, चाहे नीति कुशल जो लोग होते हैं यानी स्वाभिमानी जो लोग होते हैं उनके लिए कहा चाहे नीति कुशल लोग जो हैं निंदा करें अथवा जो है उनकी स्तुवन्तु यानी उनकी तारीफ करें। लक्ष्मी ही समाविशतु वा यथे यथेष्टम गच्छतु, लक्ष्मी जो है चाहे उनको प्राप्त हो जाए या अपनी इच्छा के अनुसार कहीं चली जाए।
अद्य एव मरणम व अस्तु युगांतरे वा, भले ही उनका उनकी आज ही मृत्यु हो जाए या युगांतर में उनकी मृत्यु हो, किंतु धैर्य व्यक्ति, शाली जो व्यक्ति होते हैं, धीर गंभीर जो व्यक्ति होते हैं, उनके विषय में कहा धीराः न्यायात पथम पथ है पदम न प्रविचरन्ति। यानी धीर व्यक्ति जो होते हैं, न्यायोचित जो मार्ग होता है उससे एक कदम भी जो है वो आगे नहीं बढ़ते हैं, अर्थात जो भी होता है उसका वो अनुसरण करते हैं। आगे कहा कदार्थितस्य अपि कदार्थितस्य अपि हि धैर्यवृत्तेः न शक्यते धैर्य गुणः प्रमार्ष्टुम् अधोमुखस्य अपि कृतस्य वह्नेः न अधः शिखा यान्ति कदाचिदेव। प्यारे बच्चों, यहाँ जो हमारा प्रसंग चल रहा है इसके अंदर यही बात कही गई है कि जो धीर पुरुष जो होते हैं वो कभी भी अपनी धीरता जो होती है उसको छोड़ते नहीं है और हर परिस्थिति के अंदर जो है, हर स्थिति के अंदर जो है उसको बना करके रखते हैं। यही बात यहाँ पे कही और कहा कदार्थितस्य अपि धैर्य व्रत है धैर्य गुण है प्रमार्ष्टुम नहीं शक्यते। यानी पीड़ित करने पर भी धीर पुरुष जो होते हैं अपना धैर्यत्व जो गुण होता है उसको वो नष्ट नहीं होने देते हैं, अर्थात वो बनाए रखते हैं। और आगे कहा अधोमुखस्य अपकृतस्य अपि वह्नेः शिखा कदाचित एव अधः न यान्ति। उदाहरण यहाँ पे दिया है कि यदि आग का मुख नीचे की ओर कर दिया जाए तो भी उसकी लपटें कभी भी नीचे की ओर नहीं जाती हैं, वो हमेशा या सदैव ऊपर की ओर ही जो है उनकी लपटें जो होती हैं वो उड़ती रहती है। वरम शृंगोत्संगात गुरु शिखरिण है क्वापि विषमे पतित्वायं कायः कठिन दृशन्त विगलितः वरम न्यस्ते हस्तः फणिपति मुखे तीक्ष्ण दशने वरम वहनो पातस्त तद अपि न कृतः शील विलयः। यहाँ पर मृत्यु का खतरा उपस्थित होने पर भी सदाचार जो होता है उसको यहाँ जो है न त्यागने के लिए यहाँ पे जो है कवि ने कहा है, यानी सदाचार का परित्याग जो वह नहीं करना चाहिए, या यही बात यहाँ पे कही है। और कहा अयम कायः गुरु शिखरिणः श्रृंगोत संगात क्व अपि विषमे कठिन दृश्यदन्ते पतित्वा विगलंती वरम। यानी यह जो शरीर है चाहे ऊंचे पर्वत के शिखर से जो है गुरु शिखरिण है, यानी ऊंचा जो पर्वत होता है उसके शिखर से चोटी से जो है कहीं श्रृंगोत संगात है विषम पत्थरों के बीच के अंदर जो विषम कठिन दृश्य दंते है बीच में गिर करके जो नष्ट हो जाए तो भी जो है वरम अच्छा है। तीक्ष्ण दसने फणिपत मुखे है हस्तः न्यस्ते, यानी तीक्ष्ण विषैले दांतों वाला जो सर्प होता है उसके मुख में जो है हाथ रख दिया जाए तो भी जो वरम अच्छा है। वहनो पातः वरम अपि किंतु शील विलय कृतः चेतन वरम। अग्नि में गिर जाना भी अच्छा है, किंतु अपने शील का परित्याग कर देना जो है वह अच्छा नहीं है। और अगले, अगला जो पद्य है उस पद्य के अंदर कहा, वह निर्तस्य वह वह निर्तस्य जलायते जलनिधि ही कुल्यायते तत्क्षणं मेरुः स्वल्पशिल्यायते मृगपतिः सद्यः कुरंगायते व्यालो माल्य गुण्यायते विषरसः पीयूषवर्षायते यस्या अंगे अखिल लोक वल्लभतरं शीलं समुन्नीयते। तस्य पुरुषस्य वह्नि जलायते, यानी उस व्यक्ति के लिए अग्नि जो होती है वह जल के समान शीतल बन जाती है। जल निधि ही तत्क्षणम कुल्यायते, जो महासागर होता है, समुद्र जो होता है, वह भी क्षण भर में छोटी नदी के समान जो है आसानी से जो है तैरने योग्य बन जाता है। मेरु स्वशिला स्वल्प शिलायते, और सुमेरु जो पर्वत होता है वह भी छोटी शिला के समान जो है वह बन जाता है, हो जाता है। मृगपति ही सद्य कुरंगायते, शेर जो होता है वह तुरंत हिरण के समान बन जाता है, मृगवत बन जाता है। माल्या गुण्यायते, और सर्प जो व्याला है माल्या गुणायते, सर्प जो होता है पुष्पमाला के समान बन जाता है। विष रस है पीयूष वर्षायते, विष जो होता है वह भी अमृत वर्षा के समान जो है वह आह्लादकारक बन जाता है। यस्य अंगे अखिल लोक वल्लभ तरम शीलयति समुन्नलिति। प्यारे बच्चों, इस प्रकार से जिस पुरुष के अंदर जो है सदाचार प्रकट होता रहता है उसके विषय में यहाँ पर यह बात कही है कि अखिल सारे संसार का अति प्रिय शीलम सदाचार जो है समुन मिलती, यानी उन्मिलित होता है। शार्दुल विक्रीडित छंद का ये उदाहरण है। और आगे इस पद्य के अंदर कहा, छिन्नो अपि रोहति तरुः क्षीणो अपि उपचीयते पुनश्च चंद्र है इति विमृशन्तः शन्तः क्षन्ते अपि न दुःखेषु। मनुष्य को कभी भी घबराना नहीं चाहिए, ये बात यहाँ पे कही, शिक्षा दी गई है। और कहा, छिन्न अपि तरुः छिन्न अपि तरुः छिन्न अपि तरुः रोहति, कटा हुआ वृक्ष भी पुनः उग जाता है। क्षीण अपि चंद्र पुनः उपचीयते, क्षीण हुआ चंद्रमा भी पुनः वृद्धि को प्राप्त कर लेता है। इति विमृशन्तः सन्तः दुःखेषु न संतप्यन्ते। इस प्रकार से ऐसा विचार करते हुए सज्जन जो होते हैं वो संकट काल में भी जो है दुखी नहीं होते हैं। और धैर्य प्रशंसा का ये अंतिम पद्य। और यहाँ पे कहा, ऐश्वर्य ऐश्वर्यस्य विभूषणम सुजनता शौर्यस्य वाक्य संयम है ज्ञानस्य उपशमः श्रुतस्य विनयो वितस्य पात्रे व्यय है अक्रोधस्य तपः क्षमा प्रवहितुम धर्मस्य निर्व्याज्यतया सर्वेषाम् अपि सर्वकारणम इदं शीलम परमभूषणम।
सुजनता ऐश्वर्य से, सुजनता ऐश्वर्य से विभूषणम, यानी सज्जनता जो है वह ऐश्वर्य का आभूषण है। वाक संयम है, वाणी का संयम जो है पराक्रम का आभूषण है। शौर्य से उपशम है और पराक्रम, वाणी का संयम जो है पराक्रम का, वाक संयम है शौर्य, शौर्य से उपशम है, उपशम है ज्ञान से, और शांति जो है वह ज्ञान का है। विनय है श्रुतस्य, श्रुतस्य और नम्रता जो है वह विद्या का है। पात्र व्यय वितस्य, सही पा-, पात्र के अंदर खर्च जो करना है वह धन का है। अक्रोध है तपस्या है, अक्रोध तपस्या का, क्षमा प्रभवितुम निर्व्याजता, क्षमा शक्तिशाली का। और ये अब विभूषण कहे गए हैं, आभूषण कहे गए हैं। निश्चलता जो है उनके विषय में कहा कि सर्वम कारणम इदम शीलम सर्वेषां परम भूषणम। इस प्रकार से ये धर्म इत्यादि जो उनके लक्षण होते हैं, सारे ऐश्वर्य आदि का मूल स्रोत जो है यह सदाचार जो है सभी लोगों का श्रेष्ठ आभूषण होता है। तो यहाँ सभी विद्यार्थियों से मैं ये बात कहना चाहूँगा कि आप इनको जो है जब भी आपको समय मिले आप इनका अध्ययन करते रहें। सभी विद्यार्थियों ने बहुत ही गौरपूर्वक सुना, सभी का बहुत बहुत आभार।